Hello everyone, Aarti kitchen studio में आप सबका स्वागत है। तो आज हम Aam Ka Achar बनाएंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। अपने देसी स्टाइल में मैं ये Aam Ka Achar बनाना बताऊंगी, मैं किस तरीके से इसे बनाती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। और ये बहुत ही टेस्टी बनता है, एकदम चटपटा सा। तो देखिए हमने यहाँ कच्चे आम ले लिए हैं। यहाँ आम हमने दो केजी लिया है। इसे मैंने पानी में थोड़े देर के लिए डाल दिया है ताकि इससे गर्मी निकल जाए। और इसके बाद इसे हमने कट कर लिया। कट करने के बाद इस तरीके से हमने इसके अंदर की गुठली निकाल दी है। और अब इसमें हम हल्दी डाल देंगे और सॉल्ट डाल देंगे। हल्दी और नमक डालने से क्या होता है कि इसका जो पानी रहता है ना अंदर, वो भी निकल जाता है और इससे अचार ख़राब नहीं होता है। तो बस इसे अब हम मिला लेंगे और हम इसे रात भर इसी तरीके से रख देंगे एक बर्तन के ऊपर। तो अब हमारे आम के ये पानी निकल चुका है और ये अब ये थोड़े से सूखे हो गए हैं। तो अब देखिए आप इसमें से कितना पानी निकला है ये। तो अब ये ना हमने यहाँ दाल ले ली है, राई की पीली दाल ले ली है सरसों वाली, और इसे हमने आधा किलो करीब लिया है। अब जो इसमें मसाले जाएंगे वो हमने ले लिए हैं। यहाँ पर अजवाइन आधी कटोरी से कम ले ली है, मेथी दाने आधी कटोरी से वो भी कम है, सौंफ है, जीरा है, धनिया है, कलौंजी है, हींग, दालचीनी, इलायची है हरी वाली चार पांच करीब, लौंग है और काली मिर्च है। उसके बाद यहाँ हमने गुड़ ले लिया है और ये लहसुन, लहसुन भी आधी कटोरी करीब छील के रख दी है। अब यहाँ अचार में डालने के लिए हम ऑयल गरम करने रख देंगे एक साइड में। और ये गर्म करने के बाद जब ये ठंडा होगा उसके बाद ही हम अचार में डालेंगे। अब इसे हम गर्म करने रख देंगे। अब यहाँ कढ़ाई में हमने सरसों की दाल डाल दी है। अब इसे हम भून लेंगे और इसका कच्चापन निकाल लेंगे। ये दाल कच्ची नहीं रहना चाहिए, जब तक इसमें खुशबू ना आ जाए और इसका कलर ना चेंज हो जाए तब तक इसे हमें भून लेना है। तो देखिए इसका कलर भी अब चेंज हो चुका है। इसे हमने धीमी आंच में भुना है। तो अब ये हो चुकी है।
अब इसे हम निकाल लेंगे। उसके बाद इसमें हम धनिया डाल देंगे। धनिया को भी थोड़े देर चला लेंगे चम्मच से। इसे भी धीमी आंच में भुनेंगे। तो ये जब हल्का हल्का सा भुन जाएगा, उसके बाद इसमें हम मेथी दाने डाल देंगे। इसे भी भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम जीरा डालेंगे। इसमें जीरा की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रहेगी। जीरा आप ज़्यादा डालेंगे। यहाँ मैंने आधा पाव करीब जीरा डाला है। उसके बाद इसमें सौंफ डाल दिया है और जो सारे मसाले लिए थे ना, उसे भी इसमें डाल दिए हैं। अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि इसकी खुशबू ना आ जाए। अब ये मसाले हमारे भुन चुके हैं तो अब इसे हम ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसे हम पीस लेंगे। तो हमने यहाँ थाली में इसे रख दिया था तो ये ठंडे हो चुके हैं मसाले। अब इन मसालों को हम पीस लेंगे। और अब हमने ये मसाले पीस लिए हैं, इसे भी हम एक थाली में निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ हम थोड़ी सी सरसों की दाल ले लेंगे, जिसे हमने भून के रखा है। इसे भी हम थोड़ी सी पीस लेंगे। इससे क्या होता है कि मसाले में अच्छा टेस्ट आ जाता है और ये दरदरा मसाला नहीं रहता है। तो हम पूरी नहीं पीसेंगे, थोड़ी ऐसी ही रखेंगे और थोड़ी पीस लेंगे। तो मैंने यहाँ एक डब्बे में लिया है, इसे ही पीसूँगी। तो देखिए ये पीस के तैयार हो चुकी है। अब यहाँ हमने जो लहसुन ली थी ना, इसे भी हम पीस लेंगे। आप चाहें तो इसे सैगी भी डाल सकते हैं, या आप पीस लीजिए थोड़ा सा और थोड़ी लहसुन सैगी डाल दो, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैं यहाँ पीस रही हूँ इसे। तो देखिए हमने लहसुन को इस तरीके से पीस लिया है। गुड़ भी कूट करके रख दिया है। गुड़ को भी हमने इस तरीके से कूट लिया है और लहसुन भी पीस के हो चुकी है। अब हम यहाँ मसाले बनाने की तैयारी करेंगे। यहाँ मैंने बड़ा सा बर्तन ले लिया है, उसमें सरसों तेल डाल दिया है। उसके बाद उसमें मैंने लहसुन का जो पेस्ट पीस के रखा है उसे डाल देंगे और यहाँ मैंने हींग डाल दिया है अब इसमें। तो इसे भी थोड़ी देर चम्मच चला लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ मैंने एक कटोरी में कश्मीरी लाल मिर्च ले ली है, इसे भी इसके साथ भून लेंगे हम। मिर्ची को हमने भुना नहीं है तो हम इसे पहले डाल लेंगे ताकि मिर्ची भी भुन जाए। तो अब इसे भुनने के बाद इसमें हम हल्दी डाल देंगे। यहाँ मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का उपयोग ज़्यादा किया है, इससे कलर भी अच्छा आएगा और मसाला भी ज़्यादा बनता है। उसके बाद जो हमने ये मसाला बनाया था उसे डाल देंगे, उसे भी अच्छे से अब हम मिला लेंगे। अब यहाँ मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, एक कटोरी करीब है ये। आप चाहें तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं, यदि आप तेज़ खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। अब यहाँ मैंने सॉल्ट डाल दिया है। तो अचार में साल्ट कम नहीं जाता है, साल्ट ज़्यादा ही जाता है, इससे अचार ख़राब नहीं होता है। तो बस अब हमें इसे मिला लेना है। हमारे मसाले तो पूरे भुने हुए ही हैं। अब इसमें हम गुड़ डाल देंगे। गुड़ भी इसमें बहुत ज़रूरी है, थोड़ा सा गुड़ डालना चाहिए। उसके बाद इसमें हमने जो ये कलौंजी रखी थी, करात जिसे कहते हैं, इसे भी डाल देंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसे हमें भुनना नहीं है और ना ही हमें इसे पीसना है, हमें ऐसे ही डालना है, इसी से इसका टेस्ट आता है। अब यहाँ जो हमने सरसों पीसी नहीं थी, जो दाल ही थी, उसे भी डाल देंगे और उसे भी हम मिला लेंगे। अब हमने इसे गैस से उतार दिया है और इसे अब अच्छे से हम एक बार मिला लेंगे। तो देखिए इन मसालों के मिलने के बाद इसका कलर कितना सुंदर आया है। तो अब हम इसमें आम मिला लेंगे, जो आम हमने कट करके रखे हैं, इसे अब इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छे से अब हम मिला लेंगे। अभी इसमें हम ऑयल नहीं डालेंगे, इसे ऐसे ही मिला के हम जार में भर लेंगे। अब यहाँ हमने चीनी मिट्टी की एक बरनी ले ली है जिसमें हम अचार डालेंगे। तो इससे क्या होता है कि अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है इस बरनी में, और मैं इसी में ही Aam Ka Achar रखती हूँ और इस साल भर बहुत ही अच्छे से रह जाता है। तो हमने यहाँ पे अब ये अचार भर लिया है इस तरीके से डाल के, और इसमें अभी हमने ऑयल नहीं डाला है।
तो देखिए ये एक बरनी भर चुकी है दो किलो आम में और ये छोटी बरनी में थोड़ा बच गया था तो रख लिया है मैंने इसे। तो ये अचार अभी हमारा पूरा बरनी में भरा हुआ है, लेकिन ये रात भर इसी तरीके से रहेगा तो ये कम हो जाएगा। फिर हम दूसरे दिन इसमें हम ऑयल डाल देंगे तो इससे क्या होगा कि अचार में ऑयल भी अच्छा भर जाएगा, ऊपर तक रहेगा तो ये ख़राब नहीं होगा। और याद रहे इसमें हवा नहीं लगनी चाहिए, खुला नहीं रहना चाहिए, इसे हम पैक करके रख देंगे। तो ये हमारा अचार बनके तैयार हो चुका है, एकदम चटपटा। तो कैसे लगे आज के हमारी रेसिपी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
눈 뜨면 눈부신 아침에.